बूर्णिंग स्टूनर्स अज अपान नियु चप पे स्टार्ट करना है स्टेटेस्टिक्स एच सब्सक्तों पहला टोपिक है मीन मीन तो उसी नाइंध तेंध ख्लास सी कीता है एक दाँ फाइड आउट करना है देखो थ्री डिफरेंट तरहनी यां सीरीस है निया रा सीरीस डिस्क्रीट सीरीस दे कॉंटिनु सीरीस जे रा टा होए मीन फाइड आउट करना है मीन पागेने एक्स बार मीन उपके ने एक्स बार किदा फाइंड आउट करीदा है सारियां टर्म प्लस कर देगी है नमबर ओफ टर्म से नाल कर देगी है सारियां टर्म प्लस कर देगी है नमबर ओफ टर्म से नाल कर देगी है मीन निकल दा आपड़ बोल Discreet series चे किदा करीदया है Discreet series चे frequency जितिया हूं दीए Discreet series O series चे उन दीए एच चे frequency गिवन नों दीआ पड़न एच चे mean कटन दा formula X bar कटन दा formula Summation Summation नो sigma भी कह दें देओ गोगे तुसी Summation F I X I by capital N Summation F I X I by capital N जड़ा small N नों दाना हूं ता number of terms Summation F I чисeline F I P I P I जड़ा capital N नों दा फ्रिक्वेंसी दासामुन्दा जड़ा capital N नों दा हूं दा फ्रिक्वेंसी दासामुन्दा ते continuous O series न दीए वेर interval is given Class interval देओ पाणू जिना जी class interval देओ मीन अपामिशा Continuous series आने method देना लगटना देखो येरा continuous series सब्सक्राइब एक्स वार इस इकल डू ए एंदा जी ओंड मीन प्लस समेशन एफ आई डी आई अपॉन कैपिटल एन इंटू एच अपॉन कैपिटल एन इंटू एच वेर वेर डी की दे परबबर गए एक्स आई माइनस ए अपॉन एच दे डी आई यह दे परबर गए एक्स आई माइनस ए पॉन एच ए तेन दरीक्टे गए मीन वाईनुट दर ना लेए अज़ अब करांगे देना अल देशाम जोड़ा प्लस वंद अपना मीन पहला टोपी केगा वो कीगा है मीन डवीएशन अबाउड मीन यानि की मीन तो किनी दूरी देटा में आए रा डड़ा है जीट सिर्फ एकसाइद ता है ओदे विच्छे मीन डवीएशन अबाउड मीन कीड़ा गड़ना है सित्सित्सित्स फार्मुल सिस्क्रू एज़ इख एकस बार अपोन समोल न जिनना चाइद दीक्तियों दी summation x i minus x bar upon small n small n आगा number of terms discrete series जा continuous series एक इतना solve करना देखो ये रहा एदे विच frequency देती हो इगी एदे विच मीन deviation एदे विच मीन deviation about मीन कड़न दा फारमुड मीन deviation about मीन कड़न दा फारमुड summation f i x i minus x bar upon capital n x i minus x bar upon capital n discrete series मीन पहला दुसी यदा गटना है continuous series से यदा गटना मी ओतना मतास दा कि sum solve की यदा गटना आफ फारमुड याद रख़ो पहला दुसी फिर अपा sum करते है sum जा लाग ये रोजेगा आज आपा sum करने mean deviation about मीन थे 15.x को लोग ये फर्स्ट कोशन ही यागा find the mean deviation about मीन raw data raw data मतलब o data हुंदा जी दे विच फ्रिक्वेंसी नहीं थे तिया पणू एदे विच आपणू फ्रिक्वेंसी नहीं थे तिया हुई इना सारी प्लास करना है जो इना सारी प्लास करांगे 30 42, 52, 61 69 76, 80 प्लास करके आए ना 80 तुसी प्लास करके विए लोग तोड़ा 80 आएगा पहले एक्स बार कटना तुसी एक्स बार कटना है एक्स बार कटना था फार्मुला की उंदा रहा आटा थे तुसी प्लास करना है फ्रिक्वेंसी नहीं किवन लगी एक्स बार कटना था फार्मुला का समेशन एक्स आई बाय समोगल न समोगल न न था नंबर ओफ टम्स तो निया नंबर ओफ टम्स यह काउंट करो 12345678 8 है यह नंबर ओफ टम्स मतलब 18 नू 8 ना डवाइड करांगे आपने को लाज़ेगा 10 18 नू 8 ना डवाइड करांगे आपने को लाज़ेगा 10 यह आया अपना x बार उन नवा कोल्म किदा मनोना है नवा कोल्म बाज बना थे x i माइनस x बार उदा मूडूलस नाली मोडुलस कर देओ एक ओलमनों आपानी X आई एगा होगत माइनस X बार X बार मीन एगा 10 4 विचो 10 माइनस करिए माइनस 6 आँदा पर मोडुलस दा काम दान एक्टिव नूँ पोस्टिव करना दे पोस्टिव नूँ पोस्टिव रहंदना 4 माइनस 10 माइनस 6 आँदा मोडुलस होगे 6 होजेगा 7 माइनस 10 माइनस 3 आँदा मोडुलस होगे 3 होजेगा 8 माइनस 10 माइनस 2 आँदा मोडुलस 2 दरवान आजेगा करके वेगा ना प्लस माइनस आजने या तड़ेखो एना सारे नूँ प्लस करो जो दो इना सारे नों प्लस करांगे 6 3 9 2 11 12 14 14 13 17 37 24 एना सारे नों प्लस करांगे अपने को लाएगा 24 अग्या आपा फार्मुला लिखना है मीन डेविएशन about mean mean deviation about mean फार्मुले ज़िए की लगदा समेशन x i minus x बार दा mode upon small n पिशले पेश दे फार्मुला की ता लेया देखो mean deviation about mean दा समेशन दा मतलब हुँँदा आली टर्मुल गरना प्लस एनों प्लस करके अंसर आपने को 24 small n यह number of terms 8 न डिवाइड करांगे अपने को अंसर आएगा 3 यही अपना अंसर आएगा हुँदे न आल दाना same to same question आगा question 2 ओ तुसी करना example 1, example 2 भी same है की यह करनी तुसी वो तुसी करने सोल वो मैंनी करांगे राड़ आड़ा रही है अगर फिफ्ट कोश्चन देखो जरा फिफ्ट कोश्चन जगा है find the mean deviation about mean mean deviation about mean calculate करना है frequency देती है यह नालता x i यानि की discrete series है की यह आली discrete series आले method देनाल mean find out करना है frequency दा करना sum ए 10th class कीता दुसी 7 ते 4 जगा 11 ते 6, 17 ते 3, 20, 25 f i x i multiply करानांगे 35, 40, 90, 60, 125 एना सारे नों class करानांगे f i x i करीज़ना क्योंकी mean करना फार्मला क्योंदा है x bar is equal to summation f i x i by capital n यह mean करना फार्मला है इना सारे नों plus करांगे जो तो plus करांगे अपना answer आएगा plus करके 350 350. capital n दा frequency दा sum ते frequency दा sum एगा 25 14 आएगा अपने गोल 14 आएगा x bar हुन देखो यह राग्ये mean division about mean दा फार्मला की एगासी discrete series दे वीचे x i वीचो x bar करना minus x bar हुना mean modulus करना है ते बाज frequency ना multiply करना है ते capital n मतलब frequency दे sum ना करना डवाई ते आएगा दो यह राग्ये करना कितना है यह दे वीचे करना आपा x i minus x bar दा modulus बाज frequency ना multiply करना है frequency ना multiply करना है देखो यह राग्ये करना है x i वीचो 14 माइनस करना है x i वीचो 14 माइनस करना है आज एगा आपने को लो minus 9 minus 9 दा modulus हो जेगा 9 यही अना चाक करके वेख लिएओ 10 भी चो 14 माइनस करांगे x i minus x bar है ना minus 4 दा modulus 4 देर वान आज ना 15 चो 14 माइनस करके 20 चो 14 माइनस करांगे 6 25 चो 14 माइनस करांगे 11 इन्नों प्लस नहीं करना इन्नों frequency ना करना multiply मतलब आ दो में कोडम ताड़े उने multiply 7 9 दा 63 4 4 दा 16 6 1 दा 6 6 3 दा 18 5 11 दा 55 यह आएगा आपनी कोड़े जो दो प्लस करांगे आपना यह दर आएगा 79 ते 6 85 85 दे 18 80 दे 18 103 103 दे 55 158 आएगा प्लस करके देखना mean deviation about mean लिखना थ्यापा mean deviation about mean पहला फार्मना लिख देना है summation f y x i minus x bar y आप सारे नूं 158 capital N उन्दा frequency दा सम 25 अगा आपने को ते जो दो डुआइड करांगे 6.32 आएगा डुआइड करके लिए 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 6.32 आएगा अपना अपना अंसरा आइडा है नूं एदे बेस्टे सेम एज तड़ा आप कोस्चे नूंबर आगा शिक्सद ते ना लगी तड़ी ग्जांपल फूर यदे बेस्टे सेम आले कोस्चे करने तुसी अपने आप अगे देखो ज़रा है अगे कोस्चे नूंबर करना पर नाइंथ कोस्चे नूंबर नाइंथ करना है find the mean deviation about mean mean deviation about mean calculate करना है income पर डेल इताइं रुपीस यानि कि 0 तो हंड़ता कर जिना नूंग इंकम है गी यह नंबर हो परसन है गे 4 हंड़त तो हंड़ता कर ले जड़े पैसे के मोदे पर नादी फ्रिक्वेंसी गी 8 अग्दा ही सारे इंटर्वल देता है मैं class interval vertical order चे लेख लेया आज अग्दी दूची नाइच दिती नूंग बोल दे फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी भी लेख ली मैं हून ए देता है continuous series it's a step deviation method देना mean calculate करना है मतलब दूचे तरीके ना calculate नहीं करना step deviation method देना continuous series देता mean अध्या calculate कर देता है easy हो यंदा sum solve करना interval देना हुन देखो यह अपला frequency नूं plus कर देया 4 दे 8 कि ना जेगा अपने को ले question नहीं है अगा find the mean deviation बाट मीन बस पिछली discrete series यह continuous series गिवन है interval गिवन है ना अच्छे 4 दे 8 प्लस करांगे 12 21, 31, 31, 37, 38, 43, 47, 50 यहना प्लस कर देए एदे विचे x अई कटिएदा है x i कि अगा calculate करीदा अगा ना दो प्लस करीदा 2 नददवाईद ना दो प्लस करीदा 2 नददवाईद कारके देख ले हुं तो यही हना है इस तो बाद कटिएदा हैं दर d.i d.i कि अगता calculate करीदा है D I कटी दा है X I minus A upon H H उन दा है जिनना मनलो difference हो एंडर वल दा H आपना है अजियूंड मीन कुछ भी मनलो विच का आराली टर्म मनलो मनलो कोई भी विच का आराली टर्म 350, 450 मन सकते हो मैं 350 मनले ना A अजियूंड मीन है अपना A अपना है अजियूंड मीन A किदा करना समसोल वेखो यह रहा X I है गा 50 50 विचो 350 करांगे माइनस माइनस 300 आएगा H नार वाइड 100 नार वाइड माइनस 3 आएगा करके वेखना ना अद्धा ही आणा है माइनस 2, माइनस 1, 0, 1, 2, 3, 4 आएगा प्लास करके वेखना है अद्धा ही होता है मीन दी रेक्वार्मेंट की यह F I D I करीद है F D मिल्टिप्ला ही करीद है करो मिल्टिप्ला ही नة मिल्टीपुलाई करांगे yemाइस 12 8 मीनस 2 मैनस 16 9 मैनस 1 मैल्टीपुलाई करांगेマनस 9 10 नो 0 नो multiply करांगे 0 7 10 12 12 उन्हें इना सारे नो पा plus करना इना सारे नो पा plus करना plus करके record 24 आ गया 34 ते 741 41 आ गया ते 8 अर्मा करने है minus दरू माइनस 37 आना है 41 माइनस 37 आपने को लांसर आई ना 4 उन्हें मीन कटें दा फार्मुला क्यों दा देखो यह रहा X बार कटें दा फार्मुला A plus summation FD by N into H A फार्मुला A अगा 350 plus summation FD 4 आगा by N frequency दा सम आगा 50 into H H अगा 100 H अगा 100 50 दी अंड़ना कटेंगों जीगे 2 हा जेगा 2 4 ना मिल्टी बला ही हो जेगा 8 यह आजिए लिए इस्तो बाद आपके किदा गल्कुलेट करना यह आए X बार नवा कोड़ना मिल्टी बला होना आपा XI minus X बार्दा मूड XI minus X बार्दा मूड एन्नू F देनाल करना मिल्टी बलाई एन्नू F देनाल करना मिल्टी बलाई XI minus X बार्दा मूड करना XI एगा 50 50 विचो 358 माइनस करांगे 50 विचो 358 माइनस करांगे माइनस 308 आएगा मूडलस होगे 308 बाँचेगा 150 विचो 358 माइनस करांगे 150 आणा 358 माइनस करांगे अपने बलाएगा 208 माइनस 208 मुटलो सोगे हो जेगा एदा ही 250 चो करांगे यह टा जेगा अधेना गड़बन ना करते हो 450 चो जो तो 358 मैंनिस करांगे 92 होना है 92 होना है तेदर अना 192 जीरो तो बाद ना अधियली टर्म तो बाद चेंज लो जांद है 292 319 होन इननु एफ ना करोना मल्टिपलाई आठ अरम नू एफ देनाल करोना मल्टिपलाई 3089 जो फोर ना मल्टिपलाई करांगे मतलब अपने को लाएगा 123 तो करके वेगले मल्टिपलाई यही आएगा चार नो तेनना करांगे 12 яв mouth at 48 बती हूं लेट रोप मственना अठ रूम टू जीरो त्रियों मिल्टिपला ही करांगे 8 रोप 12 रोप करांगे स्ोर्न हो रच जोण इप एट स्थीन उट्यूलियों मुल्टि करांगे याना नाइन सेम्ट्य ही लग एट ना मल्टिप्लाई करांगे 80, 10 नूँ एट ना मल्टिप्लाई करांगे 80, 92 नूँ 7 ना मल्टिप्लाई करांगे, अपने कोल आएगा 644, करके वेगना यही आएगा, 192 नूँ फिर आपा मल्टिप्लाई करना 5 देनाल, आ 192 ना मल्टिप्लाई करना 5 देनाल, आला कोल में देनाल मल्टिप्लाई हो ना, देखो यह रहा, फिर क्वेंसी देनाल मल्टिप्लाई हो ना, 192 ना मल्टिप्लाई हो ना, 192 ना मल्टिप्लाई हो ना, 960 आजेगा, 292 ना मल्टिप्लाई करना, 292 मल्टिप्लाई करना 4 ना, 1168 आएगा, 392 मल्टिप्लाई करना 3 देनाल, 392 multiply करना 1176 आएगा उन्हें इन्हें सारे नों प्लस करो इन्हें सारे नों प्लस करो जो तो प्लस करांगे प्लस करके अपना answer आएगा 7896 7896 आएगा प्लस करके अगे देखो जरा अगे आप लिखना गी है mean deviation about mean mean deviation about mean calculate करना इक question दी requirement आएगी ही पहला फार्मला अप्लाई करतना summation fy x i minus x bar by capital N ये फार्मला अप्लाई करतना इन्हें इन्हें दी value गेखो fy x i minus x bar देश हम दी value की 7896 7896 divided by capital N उन्दा frequency दा sum इन्हें दी value की 50 frequency दे सम्दी value की 50 जदो divide करोगे ना तर आंसर आईना है आपने को ले 157.92 157.92 यही दर आंसर दे ये दे बेशते same to same आपने को लागी example 6 आपने को लागी है same as example 6 question 10 15.1 एक्सराइज दा ही आपने को लागी है तर आपने को लागी है तर आपने को लागी है तुसी करना है question 2 question 6 question 10 exercise 15 को लागी है plus example 1, 2, 4, 6 example 1, example 2, example 4 example 6 ये तुसी हूँ मागी है thank you students आई जा टोपी का ही बड़ा इजी चेप्टर गया कर ले उनूं अपने आप ये करो ये रहा आपने को लागी है